Hello everyone, welcome back to YouTube channel. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि शनिवार के दिन पीपल वृक्ष की पूजा कैसे करनी चाहिए। तो दोस्तों, सुबह स्नान करने के बाद, साफ स्वच्छ कपड़े पहनने के बाद शनिवार के दिन हो सके तो काले रंग के कपड़े पहन करके पूजा करनी चाहिए। तो पीपल वृक्ष में सबसे पहले एक लोटा जल डालनी चाहिए। जहाँ पर भी पीपल के वृक्ष हो वहाँ पर जाकर पूजा कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक लोटा पीपल के वृक्ष में जल डालूंगी। दोस्तों, ये पीपल का वृक्ष आप अपने घर के गमले में भी लगा सकते हैं या जहाँ कहीं भी पीपल के वृक्ष है वहाँ जाकर पूजा कर सकते हैं। उसके बाद पीपल के वृक्ष में लाल रंग के कुमकुम चढ़ाने चाहिए। कुमकुम को पानी में घोल करके और तभी चढ़ाया जाता है। उसके बाद हल्दी चढ़ाने चाहिए। पीपल वृक्ष के जो पत्ते होते हैं उनमें भी कुमकुम और हल्दी चढ़ाने चाहिए। दोस्तों, कहा जाता है कि पीपल वृक्ष में ब्रह्मा, विष्णु और महेश का वास माना जाता है। दोस्तों, जो कोई भी शनिवार के दिन पीपल वृक्ष की पूजा करता है उसके ऊपर शनि महाराज की कृपा बनी रहती है। तो दोस्तों, हल्दी कुमकुम चढ़ाने के बाद अक्षत और शनिवार के दिन विशेष रूप से काले तिल चढ़ाने चाहिए। काले तिल चढ़ाने के बाद उसके बाद पीपल वृक्ष में कलावा लपेटने चाहिए, सफ़ेद सूत लपेटने चाहिए। उसके बाद सरसों का तेल में बाती लगा करके और उसमें काला और सफ़ेद तिल डाल करके और उसके बाद पीपल वृक्ष के नीचे दीपक लगाने चाहिए। इसे शनि महाराज प्रसन्न होते हैं। दिया जब भी लगाए तो सरसों का तेल का लगाएं और उसमें काले तिल जरूर डालें। उसके बाद दीपक लगा करके उसके बाद आपके पास अगर पुष्प है तो पुष्प चढ़ाइए और धूप दीप दिखाने चाहिए। दोस्तों, पुष्प हो सके तो शनि महाराज को नीले रंग के पुष्प पसंद होते हैं तो आप नीले रंग के पुष्प चढ़ाइएगा। उसके बाद शनि महाराज को भोग लगाने चाहिए। भोग में आपके पास जो हो, जो बन पाए आप भोग लगा सकते हैं। गुड़ का भी भोग लगा सकते हैं, फल जो भी हो। भोग लगाने के बाद जल चढ़ाने चाहिए। उसके बाद हाथ जोड़ करके प्रणाम करने चाहिए। और दोस्तों, शनिवार के दिन पीपल वृक्ष की परिक्रमा करनी चाहिए। परिक्रमा सात, ग्यारह, इक्कीस या एक सौ आठ की संख्या में अपने सामर्थ्य के अनुसार करनी चाहिए। और दोस्तों, जब पूजा कर रहे हों और परिक्रमा कर रहे हों उस समय पर मंत्र बोलने चाहिए। ओम ऐं ह्रीं श्री शनैश्चराय नमः। इस तरह से मंत्र बोलते हुए और पीपल वृक्ष की पूजा करनी चाहिए शनिवार के दिन, और शनिवार के दिन पीपल वृक्ष की परिक्रमा करनी चाहिए। दोस्तों, पूजा सूर्योदय से पहले पहले करने ले, कर लेने चाहिए। सूर्योदय के बाद नहीं करी जाती पीपल वृक्ष की पूजा, क्योंकि सूर्योदय के बाद पीपल वृक्ष में अलक्ष्मी वास करती है, विष्णु जी के साथ अलक्ष्मी वास करती है।
और दोस्तों, सूर्योदय से पहले पहले विष्णु जी के साथ लक्ष्मी जी वास करती हैं, इसीलिए शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि सूर्योदय से पहले पहले पीपल वृक्ष की पूजा कर लेनी चाहिए। और दोस्तों, संध्या के समय पर भी शनिवार के दिन पीपल वृक्ष में सरसों के तेल का दीपक लगाने चाहिए। सरसों तेल का दीपक में थोड़े से काले तिल डाल करके और दीपक लगाने चाहिए। इससे कुंडली में जो भी ग्रह होते हैं वो शांत हो जाते हैं। और दोस्तों, संध्या के समय पर शनिवार के दिन पीपल वृक्ष के नीचे आसन लगा करके और हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। दोस्तों, शनिवार के दिन जब पीपल वृक्ष की पूजा करने जाए तो काले रंग के वस्त्र पहन करके पूजा करें। काले रंग के वस्त्र नहीं पहन पाते हैं तो कोई बात नहीं, कोई भी रंग के वस्त्र पहन ले, लेकिन काले और नीले रंग के वस्त्र पहन करके पूजा करने से शनि महाराज प्रसन्न होते हैं। तो दोस्तों, मैंने आपको इस वीडियो में पीपल वृक्ष की पूजा बिल्कुल सरल तरीके से करके दिखाई है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।